फेसबुक पर पोस्ट या कमेंट में एक भी शब्द गलत हो जाने पर कई लोग ताना मारते हुए सरकारी स्कूल में पढ़ा है बेचारा बोल देते हैं। समाज में ये परसेप्शन बन गया है कि गलत लिखने वाला, बोलने वाला निश्चित तौर पर गांव की प्राइमरी स्कूल में पढ़ा है। कहना अजीब है, पर कई बार लोग किसी की बेइज्जती, मजाक या फिर गाली में सरकारी स्कूल में पढ़ने का जिक्र कर देते हैं। आप कभी स्थिर होकर सोचेंगे तब समझ पाएंगे कि ये सब एक दिन में नहीं हुआ है, निरंतर प्रयास से हुआ है। सुनियोजित तरीके से निशाने पर लेकर सरकारी स्कूलों को एकदम निम्न बनाया गया है और आज भी बनाया जा रहा है। खबर गुजरात से है, जहां पूरे प्रदेश में 32,722 सरकारी स्कूल हैं, जिसमें से इस साल 5,315 स्कूल बंद कर दिए जाएंगे। बंद करने के पीछे का तर्क है बच्चे ही नहीं हैं। सरकार ने जो आंकड़े जारी किए उसमें बताया कि प्रदेश में कुल 15,171 स्कूल ऐसे हैं जहां 100 से कम बच्चे हैं। इन्हीं 15,000 में 8,673 स्कूल ऐसे हैं जिसमें 51 बच्चों से कम की संख्या है। वहां करीब 6500 स्कूल ऐसे हैं जहां 100 से कम बच्चे पढ़ते हैं। इन स्कूलों में प्राथमिक, मिडिल व हाई स्कूल तक की पढ़ाई होती है। आपको जानकर हैरानी होगी, जिस राज्य को देश के प्रधानमंत्री मॉडल राज्य बताकर सत्ता हासिल करते हैं, वहां के 12,000 स्कूल ऐसे हैं जहां एक या फिर दो अध्यापक हैं। अगर कोई अध्यापक किसी दिन नहीं आया तो बच्चों को घर वापस जाना होता है। राज्य के शिक्षा मंत्री भूपेंद्र सिंह कहते हैं, शिक्षा का स्तर सुधारने के लिए हम स्कूलों को पास के ही स्कूल में मर्ज करेंगे, इससे शिक्षा की क्वालिटी सुधरेगी। मर्ज करने से कैसे स्कूलों की स्थिति सुधरेगी, ये सबकी अपनी समझ पर डिपेंड करता है। शिक्षा मंत्री की बात दिल्ली में बैठकर सुनेंगे तो लगेगा कि सही ही बोल रहे हैं, लेकिन कभी उन पिछड़े इलाकों में जाएंगे जहां एक हाई स्कूल के बीच 5 से 10 किलोमीटर का फर्क है, तब समझ आएगा कि स्कूल बंद होने से क्लास 7 में पढ़ने वाली किसी बच्ची को आने जाने में कितनी परेशानी हो सकती है। आज से 30 साल पहले 1990 में हमने सबके लिए शिक्षा की घोषणा कर दी। साल 2000 में हमने तय किया सबको तालीम मुहैया कराएंगे। अगले 10 साल बाद यानी 2010 में देश के सभी बच्चों को बुनियादी शिक्षा दिलाने की घोषणा कर दी। लेकिन 2017 और 18 में वैश्विक शिक्षा निगरानी रिपोर्ट आती है, जिसमें पता चलता है कि पूरे देश में 8 करोड़ 80 लाख बच्चे स्कूली शिक्षा से बेदखल हैं। इस रिपोर्ट के बाद किसी भी राज्य सरकार की नींद नहीं खुली। पिछले 7 सालों में करीब पौने दो लाख सरकारी स्कूल बंद कर दिए गए। स्कूलों को बंद करने में भाजपा शासित राज्य सबसे आगे रहे हैं। इस तरह के आंकड़े महज संख्या नहीं है, बल्कि सतत विकास लक्ष्य के मुंह पर झन्नाटेदार तमाचा है। लेकिन अफसोसनाक हकीकत यह है कि हमें यह दर्द महसूस ही नहीं होता। हम दूसरे तमाशों के दर्द में इस बड़े दर्द को भूल से गए हैं। जिस गुजरात मॉडल को पेश करके यूपी, बिहार जैसे राज्यों में लोगों के वोट ले लिए जाते हैं, वहां की ये हकीकत लोगों तक पहुंच ही नहीं पाती कि वहां 12,000 से ज़्यादा स्कूलों में महज एक या दो टीचर हैं। आप भले ही इसे हल्के में लें, आने वाले 20 सालों बाद हमारा यही समाज इन पिछड़े इलाकों से आने वाले लोगों को अनपढ़ जाहिल का तमगा बांटेगा। 2 साल पहले राजस्थान में भाजपा की सरकार थी, तब 15,000 स्कूल बंद कर दिया गया।
विरोध हुआ तो महज 3000 स्कूल खोल दिए गए। झारखंड की पिछली रघुवर सरकार ने 4532 स्कूलों को विलय कर दिया। हरियाणा की खट्टर सरकार ने भी स्कूलों की स्थिति सुधारने के बजाय बंद करने पर ज़्यादा जोर दिया। उड़ीसा की सरकार ने भी 828 स्कूलों पर ताला लगा दिया। ऐसा न जाने कितने राज्य हैं जहां की सरकारों ने हालात को सुधारने व समाधान निकालने में दिलचस्पी ही नहीं दिखाई। हर बंद होता सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूलों के व्यापार को बढ़ाता चला जा रहा है। गुजरात में ही स्कूलों के बंद होते ही दो साल के भीतर करीब एक हजार प्राइवेट स्कूल खुल गए। इन स्कूलों में कितनी फीस होती है ये किसी से छिपी नहीं। अगर मान लिया जाए कि बंद हुआ सरकारी स्कूलों के 60% बच्चे प्राइवेट स्कूलों में चले जाएंगे, तब भी 40% बच्चे फीस न दे पाने के कारण अनपढ़ रह जाएंगे और इस 40% बच्चों की संख्या लाखों में है। बताते चलें कि गुजरात सिर्फ चुनाव में ही चमकता है, बाकी वहां भी एक करोड़ सत्तावन लाख लोग गरीब हैं जो रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं। अब सवाल है कि सुधार के लिए क्या किया जा सकता है, तो सुनिए। गुजरात के सीएम vijay rupani अपने लिए एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का निजी हेलीकॉप्टर खरीदते हैं, उससे हमें दिक्कत नहीं है, पर स्कूलों के इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेनेंस पर रूपानी सरकार को विशेष ध्यान देने की जरूरत है। इसके लिए गुजरात समेत बाकी राज्य दिल्ली से सीख सकते हैं, जहां सरकार अपनी जीडीपी का 26% पैसा शिक्षा पर खर्च करती है। दूसरा, दिल्ली सरकार ने टीचरों की ट्रेनिंग का नायाब तरीका ढूंढा। स्कूल के मौजूद टीचरों में एक टीचर को मेंटर बनाया। ऐसे 200 टीचरों की ट्रेनिंग दिल्ली से बाहर करवाई। स्कूलों के प्रधानाचार्यों को कैम्ब्रिज, हार्वर्ड, फिनलैंड जैसी जगहों पर भेजकर ट्रेनिंग दिलवाई। नतीजा ये हुआ कि इन टीचरों के भीतर उत्साह का संचार हुआ और इसी का नतीजा रहा कि करीब डेढ़ लाख बच्चों ने प्राइवेट स्कूल को नमस्ते बोलकर सरकारी स्कूलों में दाखिला लिया। सुधार की कड़ी में तीसरा कदम सिलेबस को लेकर होना चाहिए। सरकारी व प्राइवेट स्कूलों में एक समान पाठ्यक्रम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार होगा। तमिलनाडु में जयललिता सरकार ने इसे करके दिखाया था। यही कारण है कि वहां भी सरकारी स्कूलों का क्रेज बराबर बरकरार है। बाकी स्कूल ड्रेस, जूते से लेकर मिड डे मील की वर्तमान स्थिति में बड़े स्तर की सुधार की जरूरत है। आखिर में बस यही बताना है कि शिक्षा को अपने चिंता के केंद्र में रखिए। स्कूल में बच्चों की कम होती संख्या हर राज्य की समस्या है। इसका ये मतलब नहीं कि स्कूलों को ही बंद कर दिया जाए। लगातार शिक्षा बजट में हो रही कटौती पर चुप मत रहिए, वरना आज स्कूल से बाहर रह गए बच्चे कल हमारे ही समाज के अनपहचाने चेहरों में तब्दील हो जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए molitics। फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा पेज लाइक करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।
आपका मुद्दा बनेगा देश का मुद्दा। molitics ऐप पर शेयर करिए अपनी बात हमारे साथ, हम उठाएंगे आपकी आवाज़।